नमस्कार दोस्तों, दोस्तों SMTC, Institute of Technology से पहुन सब, दोस्तों आप सब कैसे हैं, उमेद करते हैं, आप सब बहुत अच्छे होंगे, दोस्तों आज का जो वीडियो होगा, बहुत सारे स्ट्वेंट का कॉमेंट था, कि सर टूल्स पे वीडियो लेकर काईए, कि मोबाइल रिप यह जरूरी नहीं है, सारे टूल एक ही बर खरिद लेंगे, इतना पैसा सभी के पास नहीं होता है, तो दोस्तों, कैसे कैसे, अगर आपके पास कम पैसा है, तो भी आप कैसे टूल को खरिद के मैनेज कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको मिल जागा जानकारी, अगर आप सा हमारे चैनल पर नएं है तो जरूर्ट चैनल को सब्सक्राब करें वीडियो को लाrado को और आज और बीट डूडर का वीडियो क्या क्या हम रड़ पड़ेगा पर टार्प करते रख यहां पर लेकर का है को सबसे और यह हमें जरूर लेना चाहिए देगे DC power supply machine है आप कम बजट का भी DC machine आता है अगर आपके बजट का संख्या कम है तो 17-1800 में भी अलग company का आता है केटी का वो खरीच सकते या यह खरीचना चाहिए देवी खरीच सकते यह DC machine से एक अनुमान आता है इसलिए DC machine आपके पास बहुत इंपोर्टेंट है यह होना चाहिए सकेंड नमबर टूल है दोस्तो SMD machine SMD machine भी अगर आपके पास इतने बजट है तो यह machine ले सकते हैं अगर आपके पास कम बजट है तो 25-26 क्यास पास का भी DC machine ले करकर आपना दु DC power supply और SMD यह होना जरूरी है फॉल्डर कटिंग का काम करोगे तो उसके लिए से बैटर मसीन होना जरूरी है बहुत तरे फोनों को गरम करके खोलना पड़ता है उसके लिए से बैटर मसीन होना जरूरी है मतलब DC power supply SMD machine और से बैटर मसीन यह तीनों compulsory है एक mobile repairing दुकान को च जरूरी है इसको भी अपने पास होना चाहिए आगे चलते हैं इसको बोलते है smart charger बोलते है आई charger बोलते है शिक्स को चार्जर बोलते है लोग हाथ सभी लोग अलग अलग नाम से जाते है तो यह जरूर लेना क्योंकि charging section selected यह टूस बड़ा इपोटेंट है समझ लोग यह mobile क चीजों को बिना फॉन खोले चेक कर देता है बत्तों यह टूल आपके पास होना ही हो चाहिए बिना फॉन खोले लगाओ पता चुन जाएगा कहां पे कुछ दिक्कत है क्या charging section में कुछ दिक्कत है क्या यह सारे यह होना चाहिए यह मैट है दोस्तों यह आपको अगर आपक अगर बजट कम है तो आप इसको नहीं भी लोग है तो चलेगा कोई दिककत नहीं बाकी यह सारे कंपल्सरी है उसके बाद यह है आयरन जो कि यह आयरन जो है यह सब आप अप आयरन लेते हो तो आई सी रिपैरिंग आई से रिपालिंग का का में आपको ज्यादा है जमफर सकते हैं तो तो आप इस पहता होओं करना ही सबसे बड़ा चीज होता है तो चलो अगे देखते है आपना मोबाईल रिपैरिंग के फिल्ड में multimeter requirement बहुत जरूरी है multimeter आपके पास में होना चाहिए तो आप multimeter भी लेना जरूरी है तो ये multimeter ले सकते हैं आगे है microscope microscope ये अभी तुरंट नहीं budget है तो नहीं लेना है ये तब लेना है जब dead phone IC revolving का काम है खुब जादा आने लगता है तब क्योंकि अगर आप microscope खरिदोगे तो 15, 16, 17, 18, 18, 15 तो यही आजाएगा तो पूरे tool का पैसा तो यही ले जाएगा तो ये जो है आपको तुरंद नहीं करें ना पहले दुकान चालो करो ये सब tool ले करके अच्छा repairing आता है अच्छे earning आते है देखो दोस्तो टूल्स जो खरिदा जाता है पैसा जो business में लगा जाता है वो कैसे लगा जाता है देखो earning कैसा आ रहा है customer कैसा आ रहा है उसके हिसाब से हम अपने दुकान में और चीजों को लगाएंगे तो ये जो microscope है यह आप तुरंट नहीं लगाओगे, जब देखोगे उस, क्योंकि बजट आपका comment, अगर बजट आपका है, तो तुरंट खरीद लो, लेकिन बजट आपका नहीं है, तो इसको आप तुरंट मत लगा, इसको आप देखो, दुकार अच्छा चलने लगा, तब ले लो, आगे कि दर है बॉर्नियों बॉर्नियों hardware repairing के लिए बहुत important tool है और आपके पास ज़रूरी है क्योंकि tracing fault finding करने के लिए schematic diagram बड़ा important है अगर कोई बोलता है कि बॉर्नियों important नहीं है तो समझलों बढ़ी बहतरीन तरीके से रिपैरिंग नहीं कर पार है हाँ बोर्नियों के जगा कोई और कंपनी हो उससे मैटर नहीं करता है लेकिन स्मेटिक डाइगराम आपके पास में होना चाहिए क्योंकि रिपैरिंग के फिल्ड में यह बहुत आपको हैल्प करेगा बहुत मदद करेगा यह रहेगा ताप कैसे तो लोगे काम आता है तो टूल तो अनलोग करने का बहुत सब्सक्राइब लेकिन अभी जो मार्केट में खूब ज्यादा और आच्छा चल रहा है वह आपका अनलोग टूल को पर्चिस करना बहुत ज़रूरी है अगर आप आप सॉप्टर का काम करते हो तो आगे है फ यह वाले टूल्स होना बड़ा जरूरी है चली चलते हैं कुछ आगे टूल्स के बारे में आगे देख सकते हैं यहां पर कुछ छोड़े चोड़े टूल्स है जब आप मोबाइल रिपैरिंग का काम करोगे उसमें कभी चिम्टा का जरूत पड़ेगा कभी ब्रस का जरूत कभी कुछ-कुछ ओपनर देखे अलग-अलग डिजाइन का ओपनर अलग-अलग टाइप का आपका टूल्स रहेगा नट खोलने के लिए तो वो सारे चीज़े फॉंटर चिपकाने के लिए गुलू रहेगा यह सारे चीजों को आपने पास यह ज़्यादा में नहीं आता है है आप ज़ी यह खड़ना चाहोगे पूरा से सारा चीजिया आ जाता है यह अपना कुछ आपनर अगरा है यह सब खोलने के लिए होता है तो यह सारे चीज़े आपने पास में कुछ-कुछ होना चाहिए देखो यह सब चीज़े है वह requirement के हिसाफ से तुरंट नहीं लेना है काम में आपको आसारे चाहिए तब ध्रद रही है आगे क्या है आगे rifoire को डूट कि काम करूगे तो काम कर कबढ़ेंगा उसके लिए कि पीडियोगई से बल्सक्राइश कटर लोग निकालने का परियास करोंगे तो आगल बगल का कंपोनेंट निकल जाएगा आईसी भी अच्छे से निकलेगा बाकी काम करने में आपको दिक्कत आएगा इसलिए आपने पास कटत होना चाहिए आगे है यह फ्लक्स जब हम लोग को रिबॉलिंग का काम करते हैं उससे में भी लिक्विड क क्लीन करना होता है इन सारे जगहा पे इस्तमाल होता है तो डिस्वाल्ड वायर अपने पास होना चाहिए यह यह बड़ा important चीजे है आगे है आई सी एस इसी गरो करोगे तो आईसी एस्टेंसील होना चाहिए जिससे आप अच्छे तरह के सर रिबॉल कर पाओगे आईसी एस्टेंसील उनिवर्सल अभी आता है आईसी मोडल के मोडल के एकॉर्डिंग भी आता है तो जैसा आपका बजट होगा, वैसे आप काम करोगे, क्योंकि सिंपल साचीज, आपको वह भी देखना पड़ता है, कि हमारे pocket में कितना पैसा है, दोस्तों अगर आप mobile repairing का business start करना चाहते हो न, यह जरूरी नहीं कि सारे चीजों को ले करके ही हम चालू करें, आप कुछ-कुछ कम चीजों को ले करके भी चालू कर सकते हो, जो ज़ादा नीड है आप उसको ले करके चालू कर सकते हो, आपका budget जितना ही है, भाई साब दुकान का tool उतना ही में आ जाएगा, बस अगर आपको कोई चीजों का जानकारी चाहिए कि हमें कम budget में tool लेना है तो आप comment कर सकते हो, या call कर सकते हो हम आपको जरूर help करने का प्रयास करेंगे लेकिन दोस्तों अपनों दुकान जरूर चालो करो, ये नहीं कि हमें 30,000, 40,000 tools में लगा रहा है, नहीं आप 10,000, 15,000 का भी tools ले करके शुरुवात, शुरुवाती जो होता है, वो सबसे कठोर होता है शुरुवाती जो होता है, वो सबसे दर्दनाक होता है शुरुवाती जो होता है, वो सबसे ड्रावना होता है शुरुवाती जो होता है, वो सबसे खराप लगता है है लोगों को कि शुरू कैसे करें शुरू करने में ही लोगों को डर लगता है तो भाई सब एक बार कदम जरूर उठाने का प्रयास करो ये तना क्वण फिडेंस है कि आप आगे जरूर बढ़ोगे अगर आप सुरू कर दोगे तो क्योंकि इस फिल्ड में अच्छी अर्नी हो वह सारे सी इंक्रूड करेंगे यहां पर में यह दिखाए जो पुरा नीड है जोरत है इंपोर्टेंट है जिसके बीना मेरा दुकान चली नहीं सकता है तो वह सारे चीजों काम दिखाने का प्रयास के दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा जरूर कॉमेंट करके बताएंगे अ दोस्तों आप सभी ने हमारे वीडियो को बहुत ही अपना किमती समय दे करके देखते हैं इसलिए आप सभी को दिल से नमस्कार